हेलो एवरीवन, सभी बीएसटीसी विद्यार्थियों को सबसे पहले तो शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। आज आपका एग्जाम है दो बजे से पाँच बजे के बीच में। इससे पहले मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहूँगा कैसे हमें पेपर को attempt करना है और पेपर देते समय क्या-क्या सावधानियां हमें रखना है, किस तरह से हम पेपर को attempt कर सकते हैं, कौन सा सब्जेक्ट पहले करना है हमें, कौन सा बाद में कर सकते हैं, उसके क्या फ़ायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, ओएमआर सीट कैसे भरना है उसके बारे में मैं बताऊंगा कि आपको ओएमआर सीट स्टार्टिंग में भरना है या बाद में भरना है, या फिर जैसे हम सवाल solve करते जाएं उस हिसाब से भरना है हमें, और क्या-क्या एग्जाम सेंटर पे जाने से पहले हमें क्या-क्या चीज़ें लेके जानी है, पूरा डिटेल से मैं बात करूंगा। इस वीडियो को आप पूरा देखना। आपके, आपने इतना तैयारी कर ली, बहुत अच्छी बात है, पाँच मिनट और सही, ठीक है, ये पाँच मिनट भी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सबसे पहली बात, आप जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप एक जगह जमा लीजिए, और दो बजे का जो टाइम है आपका, दो से पाँच का आज का एग्जाम है इकतीस आठ दो हज़ार बीस का, तो आप वहां पर दो घंटे पहले पहुंचने की कोशिश करना। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि नहीं हम तो पहुंच जाएंगे एक बजे या डेढ़ बजे तक जाके पहुंच जाएंगे, आधा घंटे में सब काम हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप दो घंटे पहले पहुंचना। मान लो अगर आप किसी कारणवश लेट होते हैं, बारिश हो जाती है, ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हो चुकी है किसी के साथ में, मैं एक्सपीरियंस्ड हूँ, मेरे को पता है कि कहाँ कहाँ गलती हो सकती है। मान लो बीच में बारिश आ गई, आपको रुकना पड़े, आपका एडमिट कार्ड गीला हो गया, कपड़े गीले हो गए, कुछ बात हो गई, आप बाइक पे जा रहे हो, तो इसलिए आप दो से तीन घंटे का बैकअप लेके चलना बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। आपने इतनी अच्छी तैयारी की है, मान लो आपका एग्जाम छूट जाता है तो कितना दुख होगा, ठीक है, तो ये चीज़ आपके साथ में नहीं होनी चाहिए। दूसरी बात आती है आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रखने हैं। एक तो आधार कार्ड आपके पास में होना चाहिए आपका ओरिजिनल, ठीक है, और आधार कार्ड की फोटोकॉपी भी साथ में रखना, फोटोकॉपी भी रखना, फोटोकॉपी भी रखना, ठीक है ना, आधार कार्ड की फोटोकॉपी भी आपके पास में होनी चाहिए। दूसरी बात निकल कर आती है, आपके पास में फ़ोटो होना चाहिए आपका खुद का, एक फ़ोटो लेकर जाना। आपका जो एडमिट कार्ड है उसकी आप दो कॉपी करवा लेना, बेटर यही होगा, एक को आप थैली में रख लेना और एक एक्स्ट्रा दूसरी जगह और रख लेना, ठीक है ना। मान लो एक कहीं गलती से गिर जाता है, खो जाता है, तो हमारे पास में एक उपलब्ध रहे। दूसरी बात आती है, एक सैनिटाइजर भी लेके जाना आप, सैनिटाइजर के लिए भी कहा गया है, और मास्क लेके जाना आप अपना मास्क, और जो पेन है वो पेन ट्रांसपेरेंट लेके जाना। ट्रांसपेरेंट, ट्रांसपेरेंट का मतलब जिसमें आर पार दिखाई दे सके ना, पेन ऐसा लेके जाना जिसमें आर पार देख सके, ठीक है, ट्रांसपेरेंट पेन लेके जाना, ठीक है। अच्छा, ये तो बात कर ली हमने कि कितने बजे हमें पहुंचना है और क्या-क्या चीज़ें हमें लेके जानी है। अब मैं बात करता हूँ ओएमआर सीट को कैसे भरना है। ये इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि कई सारे स्टूडेंट गलती कर देते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं ओएमआर सीट भरने में। होता क्या है, देखो ओएमआर सीट देखो एक बच्चा भर रहा है लास्ट में, ठीक है ना, और एक दूसरा भर रहा है शुरू से ही, ठीक है। शुरू से ही जैसे जैसे सवाल सोल्व करते जाएं, मान लो आपने एक सवाल सोल्व किया, ठीक है, तो एक सवाल का अपना गोला भर दिया। देखो गोला भरने का भी तरीका होता है, इस तरह से आपको गोला भरना है, पूरा डार्क करना है और बाहर नहीं निकलना चाहिए, ठीक है ना। ये सबसे परफेक्ट मीडियम होता है भरने का ना, कोई जगह खाली भी नहीं छूटे और कोई जगह बाहर भी नहीं निकले, ठीक है ना। ये इस तरह से हमने गोले को फिलअप कर लिया, समझ में आ गया, कोई जगह खाली भी ना छूटे और गोला भर जाए, ये बाहर नहीं निकलना चाहिए। थोड़ा सा ये स्क्रीन पर मेरे को लिखने में दिक्कत हो रही है, बहुत सारे स्टूडेंट अगर इस तरह से भर दिए ना तो वो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। आपने बाहर निकाल दिया, इस तरह से भर दिया, वो भी गड़बड़ है, और इस तरह से आपने भर के थोड़ा बहुत खाली छोड़ दिया, ये भी गड़बड़ है, ये गलत मीडियम हो गया। सबसे बेहतर ये वाला, ठीक है। तो गोला भरने का भी एक तरीका होता है। मैं पता ही क्या सजेस्ट करूंगा आपको, ओएमआर सीट स्टार्टिंग से ही भरना है। स्टार्टिंग से मतलब जैसे आपने एक सवाल सोल्व कर लिया उसका गोला भर दो, दूसरा सवाल सोल्व किया उसका गोला भर दो, तीसरा सवाल सोल्व किया उसका गोला भर दो। देखो इसके फायदे क्या है, एक तो आप में हड़बड़ाहट नहीं रहेगी मन में, ठीक है ना। लास्ट में मान लो आपके पंद्रह मिनट बचते हैं तो आप हड़बड़ाहट में उसको भरने की कोशिश करते हैं बड़ी जल्दी जल्दी जल्दी। मान लो टाइम हो गया, कुछ सवाल छूटने का डर रहता है, पहली बात ये निकल कर आती है। दूसरा, अगर गलती से भी एक लाइन मिस हो गई, मान लो आप पांच सवाल हैं, मान लो आपने दूसरा सवाल भर दिया और तीसरा सवाल छूट के तीसरे सवाल का आंसर चौथे सवाल में भर दिया, तो कहीं ना कहीं वो मिस्टेक हो गई और वो मिस्टेक एंड तक हो जाएगी फिर, यानी कि आपकी सारी मेहनत बिल्कुल पानी में फिर जाएगी। लास्ट में भरने के नुकसान नहीं है, लास्ट में अगर आप भरते हो तो उसके नुकसान है। लास्ट में टाइम बचे या नहीं बचे, टाइम की भी दिक्कत हो सकती है, टाइम मुश्किल बचे आपके पास में, और गोला भरने में भी दिक्कत हो सकती है। गोला भरने में मान लो आपके सवाल छूट गए तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है, तो लास्ट में नहीं भरे। मैं यही सजेस्ट करूंगा आपको कि आप ओएमआर सीट को स्टार्टिंग में ही भरे, यानी कि जैसे जैसे आप करते जा रहे हैं सवाल वैसे वैसे ही उसको भरते जाना है। अच्छा, एक और बात निकल कर आती है, कभी भी ओएमआर सीट में जो आप रोल नंबर लिखते हो, रोल नंबर या जो भी चीज़ उसमें भरना है, बिना टीचर की सलाह के मत भरना, क्योंकि कभी-कभी हड़बड़ाहट में गलती हो जाती है तो हमारे लिए दिक्कत हो सकती है। रोल नंबर, अपना नाम या जो भी चीज़ें वहाँ पर भरनी है वो आप किसी से पूछ के ही भरना, अपना दिमाग एडवांस दिमाग मत लगाना, चाहे टीचर से पूछना या किसी से पूछ लेना, उसके बाद में ही आप भरना और आराम से तसल्ली से उसको पेपर को देना। अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं। अब मैं बात करूंगा कि कैसे पेपर को attempt करना है। बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं, सबसे पहले पूरा पेपर पढ़ेंगे, तो हमें क्या करना है, पूरा पेपर नहीं पढ़ना, पूरा पेपर नहीं पढ़ना है, हमें पूरा पेपर नहीं देखना है, ठीक है ना। इसके नुकसान क्या होते हैं, पूरा पेपर हम पढ़ते हैं तो हमारा दिमाग सभी सब्जेक्ट में लगने लग जाता है। हम क्या करेंगे, पहले एक सब्जेक्ट को देखेंगे। एक सब्जेक्ट का मतलब जैसे मान लो हमें रिजनिंग सबसे पहले करना है या फिर शिक्षण अभिरुचि सबसे पहले करना है, तो हमें सबसे पहले उसी सब्जेक्ट को देखना है, अदर सब्जेक्ट को हमें नहीं देखना है।
हम शिक्षक अभिरुचि करने जा रहे हैं, ठीक है, शिक्षण अभिरुचि हम करने जा रहे हैं जो सब्जेक्ट है, तो हमें उसी के पेपर को देखना है, ना कि हिंदी, इंग्लिश, जीके, रिजनिंग सभी को देखना है। वो सभी नहीं देखना है ताकि हमारा दिमाग डाइवर्ट ना हो उन सभी सवालों में, केवल हमारा दिमाग शिक्षण अभिरुचि में रहे, ठीक है ना। ये बात समझ में आ गई आपको, पूरा पेपर एक साथ नहीं पढ़ना है, ये बात ध्यान रखना। बहुत सारे स्टूडेंट पूरा पेपर हमेशा साथ में पढ़ लेते हैं। अब देखो आपके पास में टाइम मैनेजमेंट होना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट इसलिए होना चाहिए कि कई बार क्या होता है कि रिजनिंग बहुत ज़्यादा टाइम ले लेती है, और सब्जेक्ट में आपको इतना टाइम नहीं लगेगा, तो रिजनिंग बहुत ज़्यादा आपका टाइम ले लेती है। तो आपको एक टाइम मैनेजमेंट रखना पड़ेगा तीन घंटे में कि आपको रिजनिंग को एक से डेढ़ घंटे के अंदर हर हाल में कंप्लीट करना होगा। मान लो आप रिजनिंग को एक घंटे में कंप्लीट करते हैं तो आपके पास में चार सब्जेक्ट बचते हैं, तो चार सब्जेक्ट में तीन तीन सेक्शन मान लेता हूं मैं, पचास पचास सवाल के चार सेक्शन जो आपके होते हैं, इसमें एक रिजनिंग होता है। रिजनिंग में आपने मान लो एक घंटा बिता दिया, तो आप जीके में आप आधा घंटा बिता लो, ठीक है, तीस मिनट। फिर आप इस सेक्शन में तीस मिनट और इस सेक्शन में तीस मिनट, फिर भी आपके पास में आधा घंटा बचता है। बात समझ में आ रही है आपको? देखो एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो घंटा, ढाई घंटा, अब वो ढाई घंटा हो गया तो आधा घंटा आप ये मान के चलो कि आप ओ एम आर सीट चाहे बीच में भर रहे हो या फिर लास्ट में भर रहे हो, तो आप आधा घंटा बचा के रखें उस चीज़ को, आधा घंटे का बैकअप लेके चलें। मान लो आपके किसी भी सब्जेक्ट में ज़्यादा टाइम लग जाता है तो आपके पास में वो टाइम रहता है आधा घंटा एक्स्ट्रा, जिसको आप काम में ले सको। समझ में आ गई बात? तो इस तरह से प्लानिंग रखना। अब मैं कह रहा हूं आपको कि आपको कौन सा सब्जेक्ट सबसे पहले करना चाहिए, तो मैं सबसे पहले आपको यही सजेस्ट करूंगा, शिक्षक अभिरुचि जो होती है, शिक्षण अभिरुचि, टीचिंग एप्टीट्यूड जो होता है, उसको आप सबसे पहले करें। उसका रीजन क्या होता है कि इस विषय में हमारे सबसे ज्यादा अंक आते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है कि three two one zero marking system होता है, यानी कि सबसे सही जवाब का तीन आंसर, इससे थोड़ा सा मॉडरेट जवाब, मध्यम जवाब का दो आंसर, दो अंक, और उससे थोड़ा सा हल्का जवाब उसका एक अंक, और चौथा जो ऑप्शन होता है वो बिल्कुल गलत होता है, उसका हमें जीरो नंबर मिलता है। तो ये सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें हमें ज्यादा नंबर आने की प्रायोरिटी रहती है, तो इसको सबसे पहले मैं attempt करने की सलाह दूंगा। सबसे पहले आप शिक्षण अभिरुचि करना बहुत ही ध्यान से और अच्छे से ठंडे दिमाग से करना इस सब्जेक्ट को। ये आपको मैं ये कह रहा हूं, आपको डेढ़ सौ में से सौ प्लस अंक आसानी से दिलाएगी, अगर आप में थोड़ा सा भी हल्का सा भी दिमाग है। अगर आप सामाजिक तरीके से समाज, समाज में जो चीज़ें सही है उस चीज़ को सही मानकर आप जवाब दोगे तो ये सवाल आपके आसानी से हो जाएंगे। सारे सवाल समाज पर ही निर्भर करते हैं, शिक्षण समाज पर निर्भर करते हैं। समाज में जो चीज़ सही है, जो तरीका सामाजिक तरीके से सही मानते हैं, जैसे मान लो कोई बच्चा शरारत कर रहा है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए, उसको पीट देना चाहिए, उसको सभी क्लास के सामने बेइज्जत करना चाहिए, प्रिंसिपल को कहना चाहिए या उसको समझाना चाहिए, है ना। तो इस तरह की कोई ऑप्शन हो तो हम देखो पीटना और ये बेइज्जत करना ये एक गलत तरीका होता है ना।
पीटना हमारे सामाजिक स्तर पे या शिक्षण स्तर पे गलत तरीका माना जाता है। ये सबसे लास्ट ऑप्शन हम मानते हैं। तो सबसे पहले हम खुद समझाते हैं उसे, वो नहीं समझता है तो प्रिंसिपल से शिकायत कर सकते हैं, फिर भी नहीं मानता है तो उसे थोड़ा सा पनिशमेंट दे सकते हैं, ठीक है, ठीक है, हल्का सा पनिशमेंट दे सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको बहुत भयंकर तरीके से पीटने लग जाओ। तो कुछ तरीके होते हैं। देखो, शिक्षक को कैसा होना चाहिए, लालची होना चाहिए, पैसे के प्रति लालची होना चाहिए, या फिर शिक्षक को विद्यार्थी केंद्रित होना चाहिए, विद्यार्थी को मतलब अच्छा पढ़ाने वाला होना चाहिए। तो इस टाइप के सवाल जो भी आते हैं तो हम ये बोलेंगे लालची थोड़ी ना होना चाहिए शिक्षक, शिक्षक होना चाहिए विद्यार्थी केंद्रित, यानी कि विद्यार्थी को समझा सके। फिर उसके बाद में मैं बात करूंगा कि शिक्षण अभिरुचि के बाद में आप रीजनिंग को attempt करना, और रिजनिंग को भी आप अच्छा सा टाइम देना, क्योंकि ये भी आप अगर आप कॉन्सेप्ट के लिए है ना रीजनिंग में, तो ये आपको अच्छे नंबर दिलाएगी। रीजनिंग अच्छे नंबर इसलिए दिलाएगी क्योंकि इसमें गलत जवाब होने के बहुत कम चांस होते हैं, ज़्यादातर सही जवाब होंगे अगर आपको वो सवाल आता है तो। तुक्का नहीं, सारे सवाल attempt करने हैं आपको। तो देखो 400 मार्क्स के जो सवाल है 200, आपको सारे सवाल attempt करने हैं, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आपको सारे सवाल करने हैं, छोड़ना कुछ भी नहीं है, ये बात ध्यान रखना, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब पाने के लिए ही आपके पास सब कुछ, खोने के लिए कुछ भी नहीं है। तो हमें ये पेपर आसानी से attempt करना है, ठीक है। दूसरी बात निकल कर आती हिंदी, अंग्रेजी और जीके। तो मैं ये कहूँगा कि ठीक है, आप हिंदी अंग्रेजी को attempt कर लेना, फिर सबसे लास्ट में करना जीके को attempt, ठीक है ना। क्योंकि जीके में क्या होता है कि आपकी इतनी अच्छी पकड़ नहीं होगी, हम ट्वेल्थ बाद में निकल कर आते हैं, अगर आर्ट्स बैकग्राउंड से नहीं है, साइंस बैकग्राउंड से है, तो हमें जीके में दिक्कत होती है, ठीक है। आर्ट्स जिसके पास सब्जेक्ट है, जिसने ज्योग्राफी और हिस्ट्री पढ़ा हुआ है, तो उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो आर्ट्स वाले चाहे जीके attempt कर सकते हैं पहले, बट मैं साइंस वालों को यही सलाह दूंगा कि बाद में ही जीके attempt करें, ताकि हमारे कुछ सवाल छूट जाए तो हमें दुख नहीं हो। हमें जो सब्जेक्ट आता है अगर उसके सवाल छूट जाए तो हमें दुख होता है। तो मैं यही कहूँगा कि जीके को सबसे लास्ट में करना है, हिंदी इंग्लिश इसके बाद में attempt करना है और सबसे लास्ट में जाके जीके को attempt करना है, बिल्कुल शांत तरीके से, बिल्कुल स्वच्छ मन से और बिल्कुल अच्छे दिमाग से संतुलित होकर ये पेपर हमें देना है। और एक टाइम बाउंडेशन बना के सारे सवाल हमें attempt करना है। सारे सवाल का मतलब जितने भी सवाल उसमें हैं 200 सवाल, वो सभी सवाल हमें attempt करने हैं। गोला भरते टाइम भी हमें बिल्कुल ध्यान देना है। बहुत बहुत धन्यवाद।